Methodological choices में जो दूसरी ऑप्शन हमने रखी थी वो थी Quantitative Research की। Quantitative Research में बुनियादी एजम्पशंस क्या होती हैं, यानी अगर आपने समझना हो कि क्वालिटेटिव रिसर्चर किन बेसिस पे काम करते हैं, तो सबसे पहली बात जो आपको इनमें फ़र्क नज़र आती है वो ये है कि इनका डेटा जो होता है वो अमूमन वर्बेटम की शक्ल में होता है, नॉन न्यूमेरिक होता है, यानी न्यूमेरिकल डाटा की बजाय वर्ड्स की शक्ल में, विजुअल्स की शक्ल में, पिक्चर्स की शक्ल में इनके पास डाटा मौजूद होता है। क्यों कि इनके पीछे जो बेसिक एजम्पशन इनकी है वो ये है कि ये चीज़ों की ऑब्जेक्टिव इंटरप्रिटेशन पे नहीं जाते। ये कहते हैं कि सब्जेक्टिविटी एक इनहेरेंट एलिमेंट होता है डेटे का और डेटे की इंटरप्रिटेशन का भी। सो लिहाजा इन ये फोकस जो हैं वो जनरलाइजेशंस पे नहीं करते। Quantitative Research का फोकस जो है वो किसी भी फिनोमेना को कॉम्प्रिहेंसिवली डेप्थ में अंडरस्टैंड करने का होता है, क्योंकि जनरलाइजेशन पर्पस नहीं तो इनका फिर दूसरी एजम्पशन जो है वो रिप्रेजेंटेटिवनेस भी नहीं होती। जैसे क्वांटिटेटिव स्टडीज़ में रिप्रेजेंटेटिव सैंपल से डाटा लेके तो जनरलाइज किया जाता है, इनके यहाँ क्योंकि जनरलाइजेशन का कॉन्सेप्ट ही नहीं है, तो लिहाजा Quantitative Research में आपको सैम्पलिंग का भी कोई कॉन्सेप्ट नज़र नहीं आता। इनका प्राइमरी फोकस जो है वो इन डेप्थ इंफॉर्मेशन पे होता है। इनका डाटा एनालिसिस भी इंटरप्रेटिव फॉर्म में नज़र आता है। सो, पहली चीज़ तो ये हो गई कि ये लोग मुख्तलिफ़ शक्लों में डाटा जो कि नॉन न्यूमेरिक होता है वो वर्ड्स की शक्ल में हो सकता है, पिक्चर्स की शक्ल में हो सकता है, ग्राफिकल फॉर्म में हो सकता है, किसी भी इस तरह की शक्ल में उस डेटे से इनसाइट्स लेके ये किसी भी फिनोमेना को, वो फिनोमेना क्या है, उसमें कोई कॉन्सेप्ट हो सकता है, कोई ओपिनियन हो सकता है, कोई एक्सपीरियंस हो सकता है, जिसकी फिर ये इन डेप्थ एक्सप्लेनेशंस जो हैं वो तलाश करते हैं। इनका मकसद इंसानी रवैयों को उनके पर्सपेक्टिव से समझना है, जनरलाइजेशन के पर्पस से नहीं। हमने लोगों के रवैयों को उन लोगों की नज़र से समझने की कोशिश करनी है, आउटसाइडर के तौर पे नहीं, इनसाइडर के तौर पे। और पर्सपेक्टिव भी आउटसाइड वाला नहीं, उसी शख्स का पर्सपेक्टिव या उस सब्जेक्ट का पर्सपेक्टिव समझना है जिसके ऊपर वो रिसर्च की जा रही है। डाटा कलेक्शन के लिए फिर साफ ज़ाहिर है कि ये सर्वे फॉर्म्स डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर सकते, ये फिक्स चॉइस आइटम्स नहीं दे सकते, क्योंकि इन्हें फर्दर वजाहत चाहिए होती है समझने के लिए। तो ये अमूमी तौर पे जो ओपन एंडेड ऑब्जर्वेशंस होती हैं या सेमी स्ट्रक्चर्ड ऑब्जर्वेशंस या फिर ये इंटरव्यूज़ के ज़रिए से डाटा कलेक्ट करते हैं, जिसमें आप एक क्वेश्चन के बाद फॉलो अप क्वेश्चन के तौर पे और तफसीलात भी इकट्ठी कर सकते हो, जो कि आप Quantitative Research के टूल्स में नहीं कर सकते। आपने एक क्वेश्चनर बनाया, उसके आगे लिकर्ट स्केल बनाया, लोगों में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, डाटा ले लिया, तो जो जवाब उन्होंने दिए उसकी फर्दर वजाहत चाहिए हो तो Quantitative Research में इसमें इंटरेस्ट नहीं होता। क्वालिटेटिव रिसर्चर जो है वो क्योंकि फॉलो अप क्वेश्चन चाहता है, हर जवाब की वजह को ढूंढना चाहता है, इसको वो डेप्थ कहते हैं, और इसलिए फिर वो इसमें ये तरीका इस्तेमाल करते हैं कि अमूमन ऑब्जर्वेशंस या फिर ये इंटरव्यूज़ या फोकस ग्रुप डिस्कशंस वगैरह इनके ज़रिए से डाटा कलेक्ट करते हैं। इसी तरह इसके डाटा एनालिसिस भी न्यूमेरिकल फॉर्म में नहीं होगा, तो आप ज़रा स्टैटिस्टिक्स इस्तेमाल नहीं होगी, आ, कोई मैथमेटिकल काइंड ऑफ कैलकुलेशंस नहीं होंगी, क्योंकि डाटा मौजूद ही आपके पास वर्ड या पिक्चर्स या डॉक्यूमेंट्रीज या ग्राफिक्स इस शक्लों में होता है, तो या लोगों के बयानात होते हैं, इंटरव्यू के ट्रांसक्रिप्ट्स होते हैं जिन पे बेस्ड होता है। तो इसमें अमूमन फिर जो है स्टैटिस्टिकल एनालिसिस नहीं किया जाता, बल्कि इस डाटे को थीम थीम्स में डिवाइड करके कलेक्ट करके उसके अंदर से थीम्स को इमर्ज करना, लोगों की अंडरस्टैंडिंग ऑफ फिनोमिना की वजाहत करना, ये इनका फोकस होता है। और एक अहम इंटरेस्टिंग बात यह है कि क्वालिटेटिव रिसर्चर कहता है कि जो रिसर्च कर रहा होता है उसका अपना ओपिनियन, उसकी अपनी रिफ्लेक्शंस जो हैं वो भी रिसर्च के कंक्लूजन पे असरअंदाज हो सकती हैं, क्योंकि जो रिसर्चर ख़ुद होता है, रिसर्चर की अपनी रिफ्लेक्शंस जो हैं वो भी वो उसमें से एक्सक्लूड नहीं कर सकता, इंक्लूड करता है और उसकी वजाहत करता है कि वो ऐसा क्यों कर रहा है। सो, इसमें वो जो एलिमेंट ऑफ आउटसाइडरनेस है ना, कि रिसर्चर ख़ुद आउटसाइडर होता है, वो रिसर्च के प्रोसेस को इन्फ्लुएंस नहीं करता, ये Quantitative Researcher का एजम्पशन थी। यहाँ पे वो ट्रू नहीं है, वहाँ यहाँ रिसर्चर खुद भी उसके अंदर अपना रोल प्ले कर सकता है।
इस तरह से जिसको इन तमाम प्रोसेसेस को जो मैंने ज़िक्र किया, इनको क्वालिटेटिव रिसर्चर कहता है इन डेप्थ इंसाइट्स लेते हैं ह्यूमन बिहेवियर से मुतल्लिक। इसी तरह contrary to quantitative research, qualitative researchers का ये बिलीफ है कि दुनिया में मल्टीपल रियलिटीज़ होती हैं। ये आप फ़िलासफ़ी में अगर चले जाएं तो हमने इंटरप्रेटिविज़म में ये बात की थी। क्वालिटेटिव रिसर्चर बेसिकली इंटरप्रेटिविज़म से निकलता है, उस फ़िलासफ़ी से बिलीव रखता है। तो ये कहते हैं कि जो जो भी आप एविडेंस कलेक्ट करते हैं ना रिसर्च में, उस एविडेंस की कोई ट्रू या फॉल्स इंटरप्रिटेशन नहीं होती, कॉन्टेक्चुअलाइज्ड इंटरप्रिटेशंस होती हैं जो उस पर्टिकुलर केस के लिए या उस एक रिसर्च को समझने के लिए मीनिंगफुल होती हैं, और किसी और कॉन्टेक्स्ट में वही इंफॉर्मेशन किसी और मीनिंग में भी इंटरप्रेट की जा सकती है। कोई और रिसर्चर उस इंफॉर्मेशन को इंटरप्रेट करे तो वो भी डिफरेंट तरीके से कर सकता है। सो रियलिटी जो दुनिया की है वो मल्टीपल है, वो सिंगल रियलिटी वाली दुनिया ये नहीं है। इसी तरह ये मुख्तलिफ़ सोर्सेज से डाटा कलेक्ट करने पे भी यकीन रखते हैं, यानी एक ही फिनोमेना के बारे में आप बहुत मल्टीपल सोर्सेज से डाटा कलेक्ट करें और उस डाटे को आपस में ट्रायंगुलेट करें, उसकी ऑथेंटिसिटी को अश्योर करने के लिए ये ट्रायंगुलेशन के प्रोसेस पे बिलीव रखते हैं। तो एक फिनोमेना के बारे में अगर आप इन डेप्थ अंडरस्टैंड करना चाहते हैं, उसको तफसीलन समझना चाहते हैं, तो मल्टीपल सोर्सेज से उसकी इंफॉर्मेशन आपको इकट्ठी करनी चाहिए और उस एक चीज़ के बारे में मल्टीपल सोर्सेज से आई हुई इंफॉर्मेशन को आपस में ट्रायंगुलेट करेंगे तो वो उस इंफॉर्मेशन की ऑथेंटिसिटी को, करेक्ट होने को स्ट्रेंथन करती है। और इनका एक और भी एजम्पशन बहुत इंपॉर्टेंट है कि क्वालिटेटिव रिसर्चर कहता है कि डाटा नेचुरलिस्टिक सेटिंग्स में इकट्ठा करना चाहिए। किसी भी फिनोमेना को जिसको आप पढ़ रहे हैं, वो फिनोमेना जहाँ होता है, जहाँ एग्जिस्ट करता है, उसकी उस नेचुरल सेटिंग में जाके उसको इकट्ठा करें। ये एक्सपेरिमेंटल सेटअप्स में बिलीव नहीं करते। इनका ख्याल है कि एक्सपेरिमेंटल सेटअप्स में जो है वो डाटा मैनिपुलेट हो जाता है, वो उस सेटअप की वजह से इफ़ेक्ट होता है जो आर्टिफिशियल सेटअप्स होते हैं। सो जो चीज़ जहाँ हो रही है उसको वहाँ जाके स्टडी करना चाहिए और उसकी नेचुरल सेटिंग के अंदर उसको देखना चाहिए कि वो कैसे है। ये आपको ज़्यादा इनरिच्ड इंफॉर्मेशन देता है उस फिनोमेना के बारे में। तो ये चंद एक बुनियादी एजम्पशंस हैं जिन पे Quantitative Research या ये जो मेथडोलॉजिकल स्टांस है वो इन चीज़ों पे बेस करता है। और इनको आपके सामने रखने का मकसद, इन दोनों के आप कंपैरिजन अगर अपने ज़हन में रखें तो आपको ये फ़र्क समझ आएगा और फिर आप इसको कनेक्ट करिए पीछे रिसर्च की अप्रोच के साथ और फ़िलासफ़ीज़ के साथ, तो आपको एक अलाइनमेंट इनमें नज़र आएगी।